तो इस tech jugaad में ना हम आपको एक तरीका बताएंगे कि कैसे लिमिटेड डेटा में भी आप एक्चुअली अनलिमिटेड डेटा के हिसाब से नेट को एक्सेस कर सकते हो और कंज्यूम कर सकते हो content all over social media and of course other platforms. अब क्या है कि मान लो जैसे आप जियो है या कई सारे और ये नेटवर्क प्रोवाइडर्स हैं जिनका आपके पास डेली का एक डेटा पैक हो, तो मान लो अगर एक या डेढ़ जीबी का भी डेली का डेटा होता है तो बहुत बार होता है कि अगर आपने कोई एक मूवी देख ली ऑनलाइन तो उतने में ही आपका जो है डेटा जो है सारा का सारा कंज्यूम हो गया। बट इस वीडियो में आपको हम कई सारे ऐसे तरीके बता देंगे जिससे कि आप अपने जो डेटा कंजम्पशन है उसको ऑप्टिमाइज़ कर सकते हो और maximum data को कंज्यूम कर सकते हो, कंटेंट को कंज्यूम कर सकते हो ऑनलाइन और अपना डेटा पैक ऑफ कोर्स उतने का उतना ही रख सकते हो। कैसे कर सकते हो ये सब हम बता रहे हैं इस वीडियो में। बट सबसे पहले आप बेल आइकन को प्रेस करो, get all our notifications on time and subscribe to us on YouTube, like us and follow us on Instagram and Facebook.
तो इसमें क्या होता है, देखो अब मान लो आपका डेढ़ जी बी डेटा है जो नहीं बच रहा, तो उसके लिए सबसे पहले आप क्या करो, अपने फ़ोन में ना जाके क्रोम पे जाओ और क्रोम पे आपके पास टॉप राइट पे ये तीन डॉट्स दिखेंगे। तीन डॉट्स पे जब आप जाओगे तो यहाँ पे आपके पास सेटिंग्स का ऑप्शन होगा। सेटिंग्स पे जाके आप देखना यहाँ पे आपको लाइट मोड, बिल्कुल लास्ट में लाइट मोड का एक ऑप्शन मिलेगा। अब लाइट मोड क्या होता है, अगर इसको आप ऑन कर देते हो लाइट मोड में क्रोम जो है वो आपको 60% लेस डेटा यूज़ करेगा और इतनी आपकी बचत हो भी सकती है। That is what it basically is going to tell you. सबसे पहले तो इसका लाइट मोड ऑन करो, ठीक है। इसके बाद आप क्या करो, दूसरा ऐप जो है बेसिकली is Facebook. Facebook जो है बहुत डेटा कंज्यूम करता है। बेसिकली आप इस पे जाओ अपने, अगेन ये थ्री लाइंस आपको टॉप राइट पे दिखेंगी और इस पे जाके आप जाइए सेटिंग्स एंड प्रिवेसी पे। सेटिंग्स एंड प्रिवेसी पे भी आपके पास बिल्कुल नीचे यहाँ पे डेटा सेवर का ना एक ऑप्शन मिलेगा। डेटा सेवर पे जाके आप करिए इसको ऑन। अब इसमें क्या होगा, turning this on will reduce image size and stop videos from playing automatically. अब Facebook पे क्या होता है, वीडियोस ऑटोमेटिकली प्ले हो जाते हैं, तो वो नहीं होंगे अनलेस आप सिर्फ वही वीडियोस प्ले होंगे जिनको आप प्ले करना चाहते हो। डेटा सेवर जैसे ही हमने ऑन किया, इसके साथ साथ दूसरा ऑप्शन भी है always turn off data saver on WiFi. तो वाईफाई पे जैसे ही आपका फ़ोन जाएगा तो ऑटोमेटिकली डेटा सेवर ऑफ हो जाएगा। अब क्या है, देखो अब अगर मुझे ये वीडियो प्ले करना है तो मुझे इस पर प्ले दबाना पड़ेगा तभी ये प्ले होगा, अदरवाइज़ ये ऑटोमेटिकली प्ले नहीं होंगे। इनमें से कोई भी वीडियो ऑटोमेटिकली प्ले नहीं होगा, ठीक है जी। तो ये हो गया आपका दूसरा ऑप्शन। अब तीसरे ऑप्शन के लिए आपको जाना है अपने फ़ोन की सेटिंग्स में। सेटिंग्स पे जाके ना यहाँ पे अब कनेक्शन एंड शेयरिंग में आपके पास डेटा यूसेज का ऑप्शन आएगा। अब डेटा यूसेज का जो ऑप्शन है इसमें जितने भी आपके फ़ोन के ऐप्स हैं बेसिकली वो कितना डेटा यूज़ कर रहे हैं ये आपको पता लगेगा इस ऑप्शन में जाके। तो सिस्टम के जो ऐप्स हैं उसमें अब पता लग रहा है, जैसे क्रोम जो है वो इतना डेटा यूज़ कर रहा है और ये डेटा मतलब बैकग्राउंड में भी यूज़ हो रहा है, कॉन्स्टेंटली यूज़ हो रहा है।
जितने मर्जी ऐप्स हैं सारे के सारे, सबकी एक लिस्ट बन के आ जाएगी यहाँ पे। अब इनमें से जो ऐप्स आप नहीं चाहते बैकग्राउंड में चलते रहें उनका आप आराम से डेटा जो है वो बंद कर सकते हैं। और कैसे बंद कर सकते हैं आप, जैसे इस पे मान लीजिए मैं अगर जाता हूँ क्रोम पे, और क्रोम पे जाके आप देखोगे बैकग्राउंड डेटा फोरग्राउंड में 64.4 MB, बैकग्राउंड में ये सत्ताईस दशमलव पाँच, twenty seven point five M B already use कर रहा है बैकग्राउंड में। जब मैंने नहीं भी यूज़ किया तब भी ये बैकग्राउंड में यूज़ कर रहा है। इसको मैं अगर ऑफ कर दूँ तो एक बस आपको ये एक वार्निंग ज़रूर मिलेगी कि अगर आप बैकग्राउंड नेटवर्क एक्सेस बंद कर देते हैं किसी भी ऐप का तो उसमें आपको मैसेजेस रिसीव करने, डाउनलोड कंटेंट, इसमें आपको थोड़ी सी दिक्कत आ सकती है। दिक्कत इन द वे कि नॉर्मल फंक्शनैलिटी से थोड़ा फ़र्क होगा ये। तो in my case I am still going for it to save my data. यही चीज़ अगर आप व्हाट्सएप पे या किसी और ऐप पे करोगे ना तो थोड़ी मुश्किल ज़रूर होगी आपको, बिकॉज व्हाट्सएप पे बैकग्राउंड में अगर आप ऑफ कर देंगे तो व्हाट्सएप में भी जो आपको नोटिफिकेशंस आनी है वो आनी बंद हो जाएंगी। तो इसके लिए ज़रूरी है कि आप व्हाट्सएप का जो बैकग्राउंड डेटा है उसको ऑन ही रखो और बाकी ऐप्स जिनकी आपको ज़रूरत नहीं है बैकग्राउंड में चलाने के लिए उनको आप बंद ज़रूर कर सकते हो।